हाई फ्रेंड्स आज लाए हैं हम यह वाला स्वेटर आपके लिए यह क्रोशिय का पैटर्न है यह बॉडर यह भी मैंने क्रोशिय से बनाया है यह दोनों साइड में डिजाइन डाला है और बाजू इसकी प्लेन रखी है यह दो साल तक के बच्चे का स्वेटर है यह कॉलर भी मैंने क्रोशिय से बनाया है यह स्टार्ट करके बताते हैं यह बला डिजाइन कैसे बनाया है सबसे पहले बॉडर बनाएंगे यह बॉडर की जितनी चोडाई हमने यहां से रखनी है उतनी चेन कर लेने हैं उसी हिसाब से आप उसदे आप जैटर हैं यह बेपाई यह बीजा है जिटना चोड़ा बार्डर आपने बनाना है उतने चेन पर लेने आपने हिसाब से अग्याएं यह बजाच्तु यह इस तरह से हमने बॉडर बना लेना है सिंगल क्रोशिया से जैसे आप चाहो तो बॉडर सलाईयों से भी बना सकते हैं लेकिन क्रोशिया का बॉडर सुन्दर लगता है पॉडर बना सकते हैं इस तरह से जितनी हमने स्वेटर की चोड़ाई रखनी है उसी साफ से ऐसे इस तरह से इधर को बढ़ता जाएगा यह बॉर्डर बना लेना है पहले हमने यह बॉर्डर बना लिया है हमने ऐसे दिखो जितना भी स्वेटर को भी चोड़ाई रखनी है उतना हमने बुनते रहना है इसको इधर से चल रहा है ऐसे अगे-अगे इसके बढ़ते रहना है जितना भी स्वेटर रख लेना है उसके बाद यह उपर से शुरू कर रहे है हम यह यहां तो चेन करेंगे यहां पर हम यह निच्चे सिंगल क्रोशिया किया है तो यहां हम डबल क्रोशिया से करेंगे यह एक डाल लिया है जब आप स्वेटर बनाओंगे यह तो मैं आपको पैटन मता रही हूं हो ना जब यह स्वेटर बनाओंगे तो यह पर यह बढ़ा लेने हैं हमने फंदे यहां दो दो चार छे फंदे बढ़ा रखे हैं हमने एक की जगा दो डालने हैं जैसे यहां डाल रहे हैं फिर दुबार है यहां ऐसे तीन बार डालेंगे तो तीन फंदे बढ़ जाएंगे तो तीन इदर से बढ़ जाएंगे जितने आपको बढ़ाने हो उतने बढ़ा सकते हो जैसे हम सिलाई पर बढ़ाते हैं और सिंपल क्रोशिया से हमने बुनते रहना है यह एक-एक में डालते रहना है नीचे जो सिंगल क्रोशिया किया हुआ है सिंगल क्रोशे किया उसकी एक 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 उसमें डाल डाल के बनाते रहें कि पूरी लाइना सी कर लो निया हमने अपने चड़ाई के हिसाब से आप फंदे बढ़ा लेना अब फिर दो चेन कर ले जैसे निचे ये डबल क्रोशिया से सिंपल बनाया है ऐसी हमने पांच रो करनी है जैसे ये एक रो बनी है ऐसी ऐसी पांच रो करनी है उसके बाद ये डिसाइन आएगा ये एक दो तीन चाफ पांच वी रो बे ये डिसाइन आता है ये पांच रो सिंपल करनी है ऐसे हम एक हो गई है अब भी पांच करेंगे ये भी डबल क्रोशिया से चलेगी ये चार लाइने हमने सिंपल बना ली है चार रो के बाद ये डिसाइन शुरू होते हैं ये डिसाइन पांच वी रो के शुरू करते हैं यहां दो चेन करेंगे एक स्टिच यहां लगाया एक और स्टिच लगाया उसके बाद हमने पांच स्टिच करनी है पांच चेन करने के बाद एक दो टीन तीन स्टिच छोड़के निचे वणा, तीसरे के निच्चे जो स्टिच आता है, वहां उसको ऐसे उठाके यहां अगए है, यहां अटैच कर दिया, फिर यह जो चेन यहां टैच की है, यहां हमने हाफ क्रोशिया करना है यह सिंगल क्रोशिया था, यह डबल क्रोशिया, यह हाफ क्रोशिया, यह कैसे करना है, यह ऐसे करके, यह करके, एक, दो, तेन, चार, और पांच, पांच स्टिच लगाने, पांच स्टिच लगाने के बाद इसको यहाँ, तैसे अटेश कर देना है, फिर इसको ऐसे घुमा के, यह दो स्टिच लगाए था हमने, उसके बाद, यह चार स्टिच लगाने है, यहां में, दो, तीन, और चार फिर हमने पांच चेंडर में है फिर यहां से एक, दो, तीन और तीन इसरे के नीचे वाला यहां इसको टेश करने यहां से भी दिखोगे तो तीन के बाद यह चोथे पर लगा रखा फिर यहां हाफ क्रोशिया पांच स्टिच फिर इसको यहां अटेश पर देने फिर यहां पर सिंगल क्रोशिया चार स्टिच यह चार स्टिच लगाने के बाद फिर हमने पांच चेन करनी है और इस, दो, तीन नीच्च वली रो में इसको टेश करते हैं फिर हाफ क्रोशिया के पांच पूरी रो यह ऐसी बनेंगी है यह एक रोख हमारी बनेंगी है पूरी डिजाइन वाले इसके पाद फिर से यह प्लेन वाला बनाना है बड़ा इजी डिजाइन है यह है अब यह उल्टी साइट में आगे हैं और इसको ऐसी पना लेना सिम्पल हमने डबल क्रोशिया से कंप्लीट कर लेना इसको झालमी में आगे में आगे हैं मुझा लेके इसके तो यह हैं यह उल्टी ड्राइन ढेएन वालë रिजाओं यह वज़ प्ले प्लेक्न वीज़ब झाल के चाश्याएन तो आगवाय है झाल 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 यह ग्रोव भी यह उल्टी साइड वाली अभी इधर से सिद्धी बनाएंगे डबल ग्रोशियर से यह सिंपल रोव तीन बना लियां हमने यह डिसाइन के बाद तेन सिंपल रोव बना लियां अभी यह फिर यह वाला डिसाइन स्टार्ट होगा यह दो चेन करेंगे यहां पर एक स्टिच दो स्टिच पांच चेन और उसके बाद फिर यह एक दो तीन और यह ध्यान रखना है कि इस वले इस वली रो से पर नीचे वली रोल में जाके स्टिच करना है एक छोड़ के पीच में क्यों कि पीच में प्लीच के पेँ करते हैं यह फिर पांच चार स्टिच लगाने है यहां पर फिर पांच चेन यह चार स्टिच लग गए फिर यह एक दो टीन यह वली रो छोड़ते नहीं है नीचे वली यहां से लेना यह दूछरी रोजी कंप्लीट हो भी यह डिसाइन वाली हमारी यह बस इसी तरह से आगे चलेगा यह चोथी चोथी सलाई पे तेन प्लेन डालके चोथी स्टार्ट करने है उसके साथ यह डिसाइन डलेगा देखो कैसा लग रहा है यह पूरे स्टर पे डाल रखता है दोनों साइड पे लेकिन बाजू पे नहीं डाल रहा है डजाइन बाजू प्लेन है जैसे यह बना रहे हैं हूं इसी तरह से यह बाजू बने हैं दोनों यह कंप्लीट होके हमारे डिजाइन अब आप बनाए इसको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए चैनल मेरे को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे और अच्छे अच्छे पैटन लेके आएं आपके लिए थैंक्यू फरवाचिभी